Brought to you by My11Circle. Play with Champions. Download the app now. कर लिया है और इसके साथ ही कैसे सनराइजस हैदराबाद की अब बल्ले बल्ले हो गई है इस वीडियो में देखते हैं फॉर्मेट चाहे T20 हो, ODI हो या फिर टेस्ट पिछले कुछ सालों में इंग्लेंड का वेकोफ अंदाज उन्हें खास बनाता है वेलिंग्टन में दूसरा टेस्ट इंग्लेंड और न्यूजिलेंड के बीच चल रहा है लेकिन खुश खबरी सनराइजस हैदराबाद के लिए आई है दरसल IPL आक्षन में हैरी ब्रुक को सनराइजस हैदराबाद में 13 करोड 25 लाख रुपे की भारी भरकम रकम में खरीदा था और उन्होंने अब इंग्लेंड के लिए रिकॉर्ड्स की जड़ी लगा दी है ब्रुक करियर के नौ टेस्ट के बाद केवल महान डॉन ब्रेडमैन और सुनिल गावसकर से ही पीछे है न्यूजिलेंड के खिलाब दूसरे टेस्ट के पहले दिन इंग्लेंड 21 रन पर 3 विकेट गवा चुका था जिसके बाद ब्रुक बल्ले बाजी करने आते हैं और दिन का खेल खत्म होने तक ब्रुक 184 रन पर नाबाद रहते हैं और तो और उनके बल्ले ने एक ऐसी आग लगाई कि उन्होंने एक रिकॉर्ड में विनोध कामबली को भी पीछे छोड़ दिया दरसल शुरुवाती 9 टेस्ट मैच के बाद विनोध कामबली ने 798 रन बनाये थे वहीं ब्रुक ने करियर में खेले गए 6 टेस्ट की 9 पारियों में 100 की ओसत से 99.38 की बेजोड स्ट्राइक रेट के साथ 807 रन बना दिया हैं जिसमें 4 बेमिशाल शतक भी शामिल हैं तो ब्रुक ने अभी तक 800 रनों का आकड़ा 6 टेस्ट मैच में ही पार कर लिया है ब्रुक ने इंग्लेंड के लिए अपना करियर बतार लिमिटेड ओवर स्पेसिलिस्ट की तरह शुरू किया था लेकिन केवाल अपने छोटे से टेस्ट करियर में ही वो इंग्लेंड के मिडेल ओडर की एहम कड़ी बन चुके है SRH ने ब्रुक को भारी भरकम रकम में खरीदा IPL शुरू होने में लगबग एक महिने का समय रह गया है SRH को अपना पहला मैच 2 अप्रोयल को राजस्थान रोयल्स के खिलाफ खेलना है ऐसे में हेरे ब्रुक का ये कमाल का फॉर्म SRH फैंस के मन में IPL 2023 के लिए बड़ी उम्मीदे जगा रहा है देखने वाली बात होगी कि ब्रुक ये फॉर्म IPL में भी बरकरार रख पाते हैं या फिर नहीं विरो रिपोर्ट स्पोर्ट्स तक मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट Live Analysis, Special Interviews, Download कीजिए Sports.Camp